तो रात के सवा ग्यारह बजे आदरणीय धम्मचारी BODHI PRAKASH जी ने हैप्पी बर्थडे है बोल के मुझे वो इंफॉर्मेशन दी। तो रात के सवा चार बजे मैंने उनको शुभेच्छा दिया। तो यह है मैत्री का विपाक है कि जो मैत्री अपने मन में रहती है और वो अपन उजागर करते हैं, तो यही एक मैत्री का बंधन है। तो मुझे तो सभी जीएफआर वाले बोलते हैं कि भाई दिल्ली से ना, नाता कैसे बनाया तुमने, <laughs> सभी जीएफआर वाले। तो ये एक यानी अंतर्गत ऐसी गहरी ऐसी भावना है कि जो मैत्री विकसित हो सकती है। तो बौद्ध धर्म में मित्रता या मैत्री बहुत ही इंपॉर्टेंस है। यानी बौद्ध धर्म का सार यानी मैत्री है। जैसा कि भगवान बुद्ध के जो चार सद्गुण है, मैत्री, करुणा, वीर्य और प्रज्ञा, तो उसमें से मैत्री प्रथम है। तो ये मैत्री बौद्ध धर्म का सार है। मैत्री के बगैर आध्यात्मिक जीवन हम जी भी नहीं सकते हैं और मैत्री के बगैर आध्यात्मिक जीवन को शुरुआत भी नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए ये जो मैत्री है ये बौद्ध धर्म का फाउंडेशन है और नींव है। इसके ऊपर बौद्ध धर्म की पूरा बौद्ध धर्म आधारित है। तो इसलिए ये मित्रता हर बौद्ध व्यक्ति के जीवन में कितनी मायने रखती है, ये अपन ख्याल रखने, रखना, रखना चाहिए। जैसा कि बौद्ध धर्म में तीन अनिरुद्ध थे भगवान बुद्ध के काल में, उनका नाम था अनिरुद्ध, नैदिया और किम्बिस। अनिरुद्ध, नैदिया और किम्बिस ये जो तीन मित्र थे, बहुत ही गहरी मित्रता उनमें थी। इतनी गहरी मित्रता कि जैसा ये तीन, ये तीन मित्रों के तीन शरीर थे, लेकिन उनका चित्त एक, एक चित्त था। ये उनका मैत्री का विपाक था, इतनी गहरी मैत्री थी उनमें। तो एक बार भगवान बुद्ध उनको मिलने के लिए आ गए। तो भगवान बुद्ध ने उनको पूछा क्या आपका आरोग्य कैसा है? तो तीनों ने एक ही लफ्ज में उत्तर दिया कि हमारा आरोग्य बहुत अच्छा है। तीनों ने एक ही समय ये जवाब दे दिया। तो दूसरा सवाल पूछा भगवान बुद्ध ने उनको, यानी आप तीनों के आपसी संबंध कैसे है? तो तीनों ने एक ही आवाज में उत्तर दिया, हमारे संबंध एक दूसरे में दूध और पानी के जैसे है, ऐसा जवाब दे दिया। तो तीसरा प्रश्न भगवान बुद्ध ने उनको पूछा, आप जो धम्म सराव है वो कैसे करते हैं? तो तीनों ने एक ही आवाज में उत्तर दिया, हर सप्ताह के चौथे दिन हम समूचे रात्र रात्र भर क्या करते हैं, धम्म के चर्चा करते हैं। तीनों ने एक ही आवाज में जवाब दे दिया। तो ऐसी मैत्री उन तीनों में थी। वो तीनों के शरीर अलग थे, लेकिन तीनों का चित्त क्या था, एक चित्त था। ऐसी मैत्री उन्होंने विकसित की है। तो ऐसी मित्र को, ऐसी मैत्री को, यानी बौद्ध धर्म में इस, इस प्रकार की मैत्री विकसित करना चाहिए, तो वह आध्यात्मिक जीवन बहुत ही अच्छी तरह से अपन जी सकते हैं। तो मैत्री अपने को अपने जीवन पर प्रभाव करती है। जो भी मित्र के सानिध्य में अपन आते हैं ना, उसके जीवन की तरफ अपन देखते हैं और वो कैसे आध्यात्मिक जीवन जीते हैं उसकी तरफ देखने के बाद वो अभिलाषा अपने चित्त में, अपने हृदय में निर्माण होती कि उस मित्र के जैसा मेरा भी जीवन होना चाहिए, मेरा भी आध्यात्मिक जीवन फलना, फल, फल, फलना चाहिए, उसके जैसा होना चाहिए, ऐसा अपन संकल्प करते हैं। तो मित्र के स्वभाव का, उनके सद्गुण का अपने ऊपर प्रभाव पड़ता है, अपना जीवन अट्रैक्ट होता है मित्र की तरफ, तो उसके वजह से वो मैत्री विकसित होती है। तो मैत्री के वजह से अपन एक अच्छा इंसान बन सकते, यानी रियल इंडिविजुअल, सत्य व्यक्ति अपन बन सकते हैं मैत्री, मैत्री के वजह से। इसीलिए आध्यात्मिक जीवन में मैत्री को बहुत ही इंपॉर्टेंस है। एक अपन अच्छा व्यक्ति बन सकते हैं, अच्छा इंसान बन सकते हैं और अपना चित्त, चित्त की शुद्धि होती है मैत्री से, अपना चित्त परिशुद्ध होता है। तो इसीलिए अपने को मैत्री विकसित करना है।
मैं आपको हमारे आदरणीय धम्माचार्य विपुल कीर्ति जी और शांति स्तंभ जो इंग्लैंड के हैं, हर साल यहाँ इंडिया में आते थे और वारकवाड़ी सेंटर पे सात साल उन्होंने दिवाली का शिविर लिया। और शिविर होने के बाद मेरे तरफ़ आते थे अमरावती और पाँच दिन रहते थे दोनों भी। और वो क्या कहते थे मुझे, Vimalsiddhi why I we have come to you, we have come to you because we have to develop friendship with Vimalsiddhi, हम तुम्हारे यहाँ क्यों आए हैं? तो हमें आपके साथ मैत्री विकसित करना है। तो ऐसा ये जो मैत्री है अपने को विकसित करना पड़ती है, उसका विकास मित्रों के सानिध्य में रहकर उसका विकास करना पड़ता है। सिडने स्मिथ नाम के एक तत्वज्ञानी हैं, वो कहते हैं जीवन का गढ़ यानी किला ज़्यादा मैत्री से मज़बूत होता है, यानी किला उसको अंग्रेज़ी में कैसल कहते हैं। तो अपना जो जीवन है बहुत ही मज़बूत बनाना है तो कितने मित्र अपने जीवन में हैं, कितने मित्र के साथ अपनी मैत्री है, उसके ऊपर वो डिपेंड है। जितने ज़्यादा मित्र अपने जीवन में होते हैं उतना ज़्यादा अपना आध्यात्मिक जीवन विकसित होता है। तो इसलिए बुद्ध धर्म में मैत्री को बहुत ही महत्व है, बहुत ही मायने रखती है मैत्री। मित्रता देना और मित्रता प्राप्त करना, इसी से जीवन में सर्वश्रेष्ठ सुख प्राप्त होता है। तो अपना कर्तव्य बनता है कि मित्र के साथ मैत्री विकसित करने के लिए प्रतिज्ञाबद्ध होना पड़ता है, कटिबद्ध होना पड़ता है, और वैसा करने से अपन अपने जीवन में सर्वश्रेष्ठ सुख का आनंद ले सकते हैं। जिस मित्र के सानिध्य में हम रहते हैं उसका अपने मन पर बहुत प्रभाव होता है, क्योंकि जिस मित्र के सानिध्य में हम रहते हैं तो उसके जो सद्गुण हैं वो इनडायरेक्टली हम ऑब्जर्व करते हैं, और वो सद्गुण ऑब्जर्व करने के बाद उसका प्रभाव हमारे जीवन पे ऊपर पड़ता, और हम ऐसा संकल्प करते हैं, अधिष्ठान करते हैं कि मेरे मित्र के जैसा मैं भी क्या करूँगा, सद्गुण विकसित करूँगा, और उनके जैसा आध्यात्मिक जीवन में, आध्यात्मिक जीवन के शिखर तक पहुँचने का मैं भी प्रयास करूँगा, ऐसा अधिष्ठान अपन करते हैं, संकल्प करते हैं। इसीलिए आध्यात्मिक जीवन में मित्रता को बहुत ही महत्व है। यदि समझो ऐसा कल्पना कीजिए कि अपनी मैत्री किसी अकुशल मित्र के साथ यदि मैत्री है अपनी, तो वो अकुशल सद्गुण अपने में आ जाते हैं इनडायरेक्टली, कोई बोलने की जरूरत नहीं। तो किसी तत्वज्ञानी ने कहा है, किसी एकाधे व्यक्ति का स्वभाव यदि बताना है तो उनके मित्र कौन है, वो मित्र का नाम बोलिए, बोलते मैं उनका स्वभाव बोलता हूं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, किस मित्र के साथ अपन रहते हैं उस मित्र से अपने स्वभाव की पहचान चलती है कि हमारा भी स्वभाव कैसा है। तो इसीलिए मित्र का चुनाव करते वक्त वो चुनाव किस तरह का मित्र है, कितना आध्यात्मिक विकास अपने मित्र ने किया है, ये सब जानकर उस मित्र के साथ मैत्री बढ़ाने का प्रयास हमने करना चाहिए। और जितना अच्छा मित्र आपने चुनाव किया है उतना जल्दी अपने आध्यात्मिक जीवन का विकास होता है, नहीं तो नहीं हो सकता है। तो इसीलिए आध्यात्मिक जीवन में सच्चा मित्र की अत्यंत जरूरत होती है कि जो अपना जीवन बहुत ही विकसित होने के लिए मदद होती है। और जीवन जीते वक्त हमारा मन जो है वो किसी के साथ शेयर करना पड़ता है, अपना जीव, अपना चित्त हल्का करने के लिए, अपना चित्त प्रफुल्लित करने के लिए। तो, तो किस मित्र के साथ अपना अपना मन खुला कर सकते अपन? जो मित्र सच्चा मित्र है, जिस मित्र के ऊपर अपना आत्मविश्वास है, उस मित्र के पास अपन अपना चित्त खुला करते हैं, अपना मनोगत व्यक्त करते हैं, अपने चित्त में क्या-क्या घटित हो रहा है उसके बारे में हम अपने सच्चे मित्र के पास बोलते हैं, तो धीरे-धीरे अपनी मैत्री, आध्यात्मिक मैत्री बढ़ती है। और समझो यदि अपन ने ऐसा नहीं किया तो क्या हो सकता है, ये भी अपने को मालूम होना चाहिए। यदि हमने अपने चित्त में क्या चल रहा है, अपना मन यदि व्यक्त नहीं किया तो अपना चित्त में मनोविकृति निर्माण होती है, ये ख्याल में लेना है।
और ये ज़्यादा दिन तक यदि ऐसा ही रहा, अपना चित्त किसी मित्र के पास खुला नहीं किया, तो बाद में अपन क्या हो सकते हैं, मानसिक रुग्ण हो सकते हैं। तो ये खबरदारी अपन लेना चाहिए कि अपना सच्चा मित्र चुनना चाहिए और सच्चा मित्र के पास अपने पूरे चित्त में क्या चल रहा है उसके बारे में उनके साथ चर्चा करना चाहिए। तो अपना जीवन बहुत ही अच्छी तरह से आध्यात्मिक प्रगति अपन कर सकते हैं। और यदि ऐसा नहीं किया तो अपना चित्त मनोविकृत होता है और लास्ट में अपन मानसिक रुग्ण बनते हैं। तो इसीलिए ये ये जवाबदारी अपन लेना चाहिए, खबरदारी इसके बारे में लेना चाहिए। विविध कारण से अपनी शक्ति अवरुद्ध हो सकती है, अपनी मानसिक शक्ति अवरुद्ध हो सकती है और उस मानसिक शक्ति को खुला करना यह अपना कर्तव्य बनता है। और मानसिक शक्ति खुला करने के लिए जैसा पूजा है, जो अभी लक्ष्मी प्रसाद ने बहुत ही अच्छी तरह से पूजा का संगायन किया है। पूजा है, कला है, संगीत है, काव्य है, संपर्क है अच्छे मित्र के साथ, निसर्ग के सानिध्य में जाना, तो क्या हो सकता है कि अपना मन खुला हो सकता है। और इसीलिए अपने को इसमें सहभाग लेना चाहिए कि जो अपने जो मन अवरुद्ध हो चुका है उस मन को अपन खुला कर सकते हैं। और आध्यात्मिक मित्रता अवरुद्ध शक्ति को प्रवाहित कर सकती है, तो इसलिए आध्यात्मिक मित्रता बहुत मायने रखती है। जहां कहां भी अपना मित्र रहो, अभी तो मोबाइल से बहुत नजदीक आया आ गया है पूरा पूरा जगत, तो इसलिए अपन अपनी मैत्री बढ़ा सकते हैं। अपना चित्त जो अवरुद्ध हो चुका है उसको अपने आध्यात्मिक मित्र से क्या हो सकती है, वो शक्ति अवरुद्ध हुए वाली शक्ति प्रवाहित अपन कर सकते हैं। डॉक्टर जुराड ने कहा है, डॉक्टर जुराड नाम का तत्ववेत्ता है, उसने कहा है जो लोग कुछ बातें छुपाते हैं उसका व्यक्तित्व विघटित होता है। देखिए कितनी बड़ी बात डॉक्टर जुराड ने कही है। तो अपने चित्त में कोई भी बात छुपाना नहीं चाहिए। यदि अपन छुपाई तो अपना व्यक्तित्व विघटित होता है, अपना व्यक्तित्व अपन व्यक्ति नहीं बन सकते हैं और आध्यात्मिक विकास भी नहीं कर सकते हैं। तो इसीलिए अपने चित्त में कोई भी बात छुपाना चाहिए, छुपाना नहीं चाहिए। अपने आध्यात्मिक मित्र के साथ वो शेयर करना चाहिए, तो अपना चित्त क्या होता है, खुला हो जाता है।
और जो प्रामना प्रामाणिकता से बोलते हैं, ऑनेस्टली बोलते हैं, उस उस व्यक्ति को मानसिक रोग होता नहीं है। तो इसीलिए क्या होना चाहिए, अपने मन में जो भी बातें हैं वो प्रामाणिकता से अपने आध्यात्मिक मित्र के साथ शेयर करना चाहिए। तो उस व्यक्ति को मानसिक रोग कभी भी नहीं होता है। मानसिक रोग तो छोड़ दीजिए, कौन सा भी रोग होता नहीं है, कौन सा भी नहीं होता है, नहीं होता है। और इसीलिए अपने मन में जो भी बात है वो छुपाना नहीं चाहिए, वो शेयर करना चाहिए, औरों के साथ शेयर करना चाहिए, जो सच्चा मित्र है उसके साथ शेयर करना चाहिए और एक दूसरे के साथ समय व्यतीत करना चाहिए। ये बहुत ही आध्यात्मिक जीवन के लिए इंपॉर्टेंट है। जब तक अपन अपने आध्यात्मिक मित्र के साथ समय व्यतीत नहीं कर सकते, तब तक अपना आध्यात्मिक जीवन विकसित नहीं हो सकता है। और इसीलिए समय निकाल के आध्यात्मिक जो मित्र है अपना, उसके साथ अपन समय निकालना चाहिए, उसके साथ समय व्यतीत करना चाहिए। ये बहुत ही मायने रखती है आध्यात्मिक जीवन में अपनी मित्रता बढ़ाने के लिए। और समाज का स्वास्थ्य अच्छा रहने के लिए भी मित्रता बहुत इंपॉर्टेंट रहती है। समाज के जो भी लोग रहते समाज में, उनके साथ यदि अपनी मित्रता रही तो समाज में बहुत ही अच्छा वातावरण रहता है। और इसीलिए तो भगवान बुद्ध ने ये मेत्ता भावना पढ़ाई है। तो इस ज, इस देश में नहीं तो या तो पूरे समूचे जगत में रहने वाले जो मानव है, जो सजीव है, उनके प्रति मेत्ता भावना विकसित करने के लिए भगवान बुद्ध ने कहा है। तो ये मेत्ता भावना किसी भी धम्म संस्थापक ने पढ़ाई नहीं है, सिर्फ भगवान बुद्ध ने पढ़ाई है। और इसीलिए ये जो मैत्री यदि अपन विकसित किए तो समाज का वातावरण भी बहुत ही अच्छा रहता है। समाज में फ्रेटर्निटी यानी बंधुत्व विकास होता है। सभी समाज में रहने वाले जो मानव हैं वो हमारे समान है। समता, स्वातंत्र्य, बंधुत्व का वातावरण निर्माण होता है और इसीलिए मैत्री से समाज में अच्छा वातावरण निर्माण होता है। इसलिए ये मित्रता यानी मेत्ता भावना विकसित करना हर एक बौद्ध व्यक्ति के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर जी ने भगवान बुद्ध और उनका धम्म में भगवान बुद्ध का, भगवान बुद्ध ने जो श्रावस्ती में प्रवचन दिया था उसका जिक्र किया है भगवान बुद्ध और उनके धम्म में डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर जी। उसमें डॉक्टर भगवान बुद्ध कहते, भिक्षुओं को कहते हैं कि तुम्हारा चित्त कैसा होना चाहिए, यानी पृथ्वी के जैसा खंबीर होना चाहिए और ये जो वायु है, हवा है, उसके जैसा विमल होना चाहिए और गंगा के जैसा गंभीर होना चाहिए, ऐसा चित्त तुम्हारा होना चाहिए। यदि तुम्हारा ऐसा चित्त हो गया, पृथ्वी के जैसा, हवा के जैसा और गंगा के जैसा, तो क्या हो गया, तुम्हारे जीवन में कितना भी कठिन प्रसंग आने दो तो उसमें तुमको तकलीफ नहीं होगी, उस प्रसंग में तुम डगमगा नहीं जाएँगे और बहुत ही अच्छी तरह से अपना बर्ताव रख के, अपना स्वभाव रख के आध्यात्मिक जीवन की ओर बढ़ते रहेंगे। तो भगवान बुद्ध कहते हैं, भिक्षुओं तुम्हारा चित्त कैसा होना चाहिए? ये पूरे विश्व के जैसा असीम ऐसा तुम्हारा विश्व होना चाहिए और तुम्हारे विचार भव्य होना चाहिए। तो ऐसा यदि तुम करोगे तो आध्यात्मिक जीवन के शिखर को आप शीघ्र गति से पहुँच सकते हो। तो इसीलिए अपने को ये जो भगवान बुद्ध का संदेश ख्याल में रखना है। भगवान बुद्ध भिक्षुओं को और कहते हैं, यदि तुमने समाज के साथ मित्रता, कोई अन्न देता है, कोई भिक्षा देता है, कोई चीवर देता है, इसलिए उसके साथ मैत्री करना, तो उसको मैं सच्चा मैत्री समझता नहीं है। तुम्हारे चित्त में मैत्री है ऐसा मैं समझता नहीं हूं। तो मित्रता कैसी विकसित होना चाहिए? आध्यात्मिक तत्व के अनुसार वो मैत्री विकसित होना चाहिए। तो मैं तुम्हारे चित्त में मैत्री है ऐसा मैं समझता हूं, ऐसे भगवान बुद्ध कहते हैं। तो अपनी मैत्री विकसित करने के लिए ये मेत्ता विकास ध्यान साधना के ये जो पाँच चरण बताए हैं, उसके उसके मुताबिक अपनी मैत्री विकसित करना चाहिए। कोई अपना लाभ होता है इसलिए उसके साथ मैत्री रखना है, ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। मेत्ता भावना यदि अपने पास है, मैत्री है अपने चित्त में, तो योद्धा के जैसा हम संघर्ष करते हैं। क्योंकि जब भी जब भी अकुशल बातें अपने चित्त में आते हैं, तो यदि मैत्री है अपने चित्त में तो उसके साथ अपन युद्ध कर सकते हैं और उस उस अकुशल विचार का निर्मूलन हम कर सकते हैं। तो इसके वजह से आप सोचिए कि मैत्री भावना कितनी इंपॉर्टेंस है कि जो अकुशलता का रात और दिन अपन संघर्ष कर सकते हैं, उसका निर्मूलन कर सकते हैं। तो इसलिए ये मित्रता अपने चित्त में विकसित करना है। अपने अहंकार के ऊपर अपन कार्य कर सकते हैं। मित्रता यदि है तो। जिस व्यक्ति के चित्त में अहंकार है वो मैत्री विकसित नहीं कर सकता है, उसके पास मित्र ठहरते भी नहीं है। जो भी मित्र है धीरे धीरे दूर चले जाते हैं यदि अहंकार है।
तो अहंकार का निर्मूलन करना चाहिए। और यदि मैत्री अपनी चित्त में है ना तो अहंकार के ऊपर अपन विजय प्राप्त कर सकते हैं। उस अहंकार को पराजित कर सकते हैं। इसलिए मित्रता अपने चित्त में विकसित करना है। गहरी मित्रता यदि अपने चित्त में है तो अकुशलता का निर्मूलन कर सकते हैं। और अपना चित्तमल नष्ट करने के लिए भी मैत्री का उपयोग हो सकता है। मैत्री के वजह से अपना चित्तमल जो है, जो अपन उसका निर्मूलन कर सकते हैं। और अपने चित्त में यदि चित्तमल है तो अपना अच्छा मित्र, सच्चा मित्र अपने को मदद करता है। वो चित्तमल शुद्ध करने के लिए वो अच्छा मित्र अपने को मदद करता है। और यदि मित्रता यदि रही तो अपने जीवन में जो भी तूफ़ान आते हैं, उस वक्त सच्चा मित्र अपने को मदद करते हैं। और कितना भी तूफ़ान अपनी ज़िंदगी में आने दो, सच्चा मित्र अपने साथ खड़ा रहता है। और अपने को उस तूफ़ान से बाहर आने के लिए मदद करता है अपना सच्चा मित्र। और लेकिन बाहरी सांसारिक जीवन में कैसा रहता है? सुख में सब साथी, दुख में ना कोई। लेकिन आध्यात्मिक जीवन में ऐसा नहीं रहता है। अपना आध्यात्मिक मित्र अपने सुख के साथ और अपने दुख के साथ भी अपने साथ खड़ा रहता है। तो इसलिए तो ये सच्ची कल्याण मित्रता रहती है और अपने को मदद करता है। जो मित्रता अपने गुण को, अपने अपने पास जो भी उच्चतम गुण है, उसका अनुमोदन करता है अपना मित्र, अपना कल्याण मित्र। अपने गुण का, अपने अपने पास कौन से सद्गुण है, उसका अनुमोदन करता है और उसके वजह से वो उच्चतम गुणधर्म विकसित करने के लिए हम अधिष्ठान करते हैं, हम संकल्प करते हैं। ऐसा मित्र, अच्छा मित्र अपने को यानी ऊपर उठाने की कोशिश करते हैं, अपने सद्गुण बताता है और उस सद्गुण के वजह से अपन आध्यात्मिक मित्रता विकसित कर सकते हैं, आध्यात्मिक शिखर की ओर बढ़ सकते हैं और एक आध्यात्मिक अंत प्रेरणा अपने चित्त में निर्माण करता है। अपना जो कल्याण मित्र है, अपने हृदय में आंतरिक प्रेरणा, अंत प्रेरणा, आध्यात्मिक अंत प्रेरणा निर्माण करने के लिए मदद करता है। और बाह्य जगत में कैसा रहता है? छिद्रान्वेषी पना रहता है। बाह्य जगत में, सांसारिक जगत में तो क्या है, अपने दोष बताते हैं, और लेकिन आध्यात्मिक मैत्री में ऐसा नहीं रहता है। आध्यात्मिक मैत्री में सिर्फ तुम्हारे अच्छे गुण बताता है आध्यात्मिक मित्र, कल्याण मित्र, और उस सद्गुण को विकसित करने के लिए अपने को मदद करता है। तो ऐसा ये आध्यात्मिक जीवन और सांसारिक जीवन, इसमें बहुत अंतर है, यानी जमीन और अंतर का फर्क है उसमें। और इसलिए आध्यात्मिक जीवन के जीवन की वजह से अपना मित्र अपने को आध्यात्मिक प्रेरणा देता है और ऊपर उठने के लिए, आगे आध्यात्मिक जीवन में विकास की तरफ, शिखर की तरफ बढ़ने के लिए अपने को मदद करता है। और अपने में जो अच्छाई है, उच्चतम है, उसको ज्यादा से ज्यादा विकसित करने की अभिलाषा अपने चित्त में आध्यात्मिक मित्र निर्माण करता है। तो हर एक मित्र में, हर एक मित्र ने क्या करना चाहिए, हर एक बौद्ध व्यक्ति ने अपने हृदय में मैत्री की ज्योत निर्माण करना है और उस मैत्री के ज्योत सदैव तेवत रखना चाहिए, सदैव जलती रखना चाहिए, ये जो मैत्री की ज्योत अपने हृदय में। और बोधि चित्त के मार्ग पर ये दिशा दर्शक हो सकता है। इसलिए ये ये जो मैत्री रूपी ज्योत अपने हृदय में विकसित करना है और बोधि चित्त के मार्ग पर अपन दिशा निर्दक्ष निर्, दिशा दर्शक बन सकते हैं और समूचे जगत में बौद्ध धर्म का प्रचार और प्रसार करने के लिए प्रतिज्ञाबद्ध हो सकते हैं। डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर, भगवान बुद्ध और भंते उर्गेन संघरक्षित जी के अपन सच्चे अनुयायी बन सकते हैं। तो यहाँ पे समय हो चुका है, मैं यहाँ पे ठहरता हूँ। जय भीम। भीम सिंह जी।